नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, कारगिल युद्ध के बाद कारगिल ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स का गठन किया जाता है और उन्होंने काफी रिकमेंडेशंस दिए। उनमें से एक रिकमेंडेशन था एक ऑफिस बनाना जिसका नाम होगा National Maritime Security Coordinator. जी हाँ दोस्तों, कारगिल युद्ध हुए और उस ग्रुप में ऑफ मिनिस्टर्स को रिकमेंडेशन दिए। 22 साल हो चुके हैं और 22 साल बाद फाइनली इस ऑफिस का गठन कर दिया गया है। और मिलिट्री सर्कल्स की अगर हम बात करें तो कई लोग कह रहे हैं बहुत नीडेड ऑफिस था, 26/11 के बाद भी हमने कुछ सीखा नहीं, उसके बाद जाके अब जाके ये ऑफिस की गठन हुई है, यानी देर आए हैं पर दुरुस्त आए हैं। तो क्या है ये National Maritime Security Coordinator की ऑफिस, क्यों ये इतनी इंपॉर्टेंट बताई जा रही है, इन सभी एस्पेक्ट्स पर आज की इस क्लास में हम चर्चा करने वाले हैं। जैसा आप न्यूज में देख सकते हैं, India's new maritime security coordinator is 22 years too late but it ticks many boxes, यानी मच नीडेड। इसकी जरूरत थी। 2000 के कारगिल युद्ध के बाद ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की बैठक में रिकमेंडेशन थी और अब जाके ये ऑफिस बनी है। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको कहना चाहूंगा, जब भी Unacademy आए यूज द कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो ही आपको मेरी हैंड होल्डिंग एंड मेंटरशिप मिलती है। तो न्यूज में क्या है दोस्तों, न्यूज में है office of National Maritime Security Coordinator. तो NMSC अगर आप देखें तो ये प्रिंसिपल एडवाइजर होंगे गवर्नमेंट को maritime security डोमेन में, और ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी श्री अजीत डोभाल जी को रिपोर्ट करेंगे and national security council secretariat के माध्यम से। तो एक national security council secretariat office होगा जिसके द्वारा ये एनएसए को रिपोर्ट करेंगे और ये डायरेक्टली आप देखें तो जो हमारी एग्जीक्यूटिव है उनको एनएसए रिपोर्ट्स देंगे। तो ये एक एपेक्स बॉडी होगी जो कि मैरीटाइम अफेयर्स को मैनेज करेगी और इसकी जो फॉर्मेशन हुई है ये 22 साल पहले कारगिल युद्ध के बाद ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स में जो बनाई गई थी एक जो बॉडी थी, उस बॉडी ने इस एडवाइस को दिया था और अब जाके इसको अमल किया जा रहा है, यानी कि 22 साल हो चुके हैं, लेकिन ये ऑफिस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्यों ये ऑफिस इतना इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है? तो दोस्तों, ये ऑफिस की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो आप देखें तो इस वक्त कितने मैरीटाइम सिक्योरिटीज में अथॉरिटीज इन्वॉल्व हैं, आप एक बार देखिए। अगर मिनिस्ट्री की बात करूं तो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री भी है, डिफेंस मिनिस्ट्री भी है, होम मिनिस्ट्री भी है, शिपिंग मिनिस्ट्रीज भी है। वैसे ही आप फोर्सेज एंड एजेंसीज की बात कीजिए तो नेवी भी है, कोस्ट गार्ड भी है, कस्टम्स भी है, दुनिया भर के इंटेलिजेंस एजेंसीज भी हैं, पोर्ट अथॉरिटीज भी हैं और state government and maritime police forces भी हैं। तो इस तरीके से आप देखें तो maritime security में मल्टीट्यूड ऑफ एजेंसीज हैं, अलग-अलग एजेंसीज एक साथ काम कर रहे हैं। तो क्या आवश्यकता है? आवश्यकता है एक ऐसी ऑफिस बनाई जाए जो कि इन सारे एजेंसीज के बीच में कोऑर्डिनेट करे और कोऑर्डिनेट करके जो बिग पिक्चर इनको मिलता है कंसोलिडेट करके डेटा एंड इंफॉर्मेशन कंपाइल करके वो इंफॉर्मेशन फिर जाके डायरेक्ट हमारे एग्जीक्यूटिव्स एंड चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स के पास पहुंचे, यानी prime minister office and NSA के पास पहुंचे। तो NMSC अगर आप देखें तो ये इंटरफेस का काम करेंगे अलग अलग एजेंसीज, फिर वो चाहे मैरीटाइम डोमेन में काम कर रही हैं, जितनी भी मैरीटाइम डोमेन में अलग अलग एजेंसीज काम कर रही हैं, फिर वो चाहे सिविलियन हो या फिर चाहे मिलिट्री हो, या तो वो नेवी की हो, कोस्ट गार्ड की हो, या फिर नेवी कोस्ट गार्ड के सिवा आप देखें तो इंटेलिजेंस, पोर्ट अथॉरिटीज, तो जितनी भी civilian and maritime maritime domain में जितनी भी सिविलियन एंड मिलिट्री एजेंसीज हैं, इन सब के बीच में ये कोऑर्डिनेट करेगी और एक इंटरफेस का काम करेगी। तो इनका जो काम होगा ये अलग अलग maritime security डोमेन में जो भी सिक्योरिटी इश्यूज हो सकते हैं उन सबको देखना और नोडल पॉइंट बनना, जितने भी जितने भी एजेंसीज हैं इस फील्ड में उन सब के लिए नोडल पॉइंट का काम करेंगे। तो इसके सिवा आप देखिए तो ये गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए भी रिस्पॉन्सिबल रहेंगे जो maritime security के डोमेन में काम कर रहे हैं, एंड क्रूशियल इनपुट देंगे जो हमारे पॉलिटिकल एंड सिक्योरिटी लीडरशिप है, यानी कि एग्जीक्यूटिव को इनपुट्स देना on the basis of big picture जो ये इन सारे एजेंसी से कोलेट करके जोड़ के देख पा रहे हैं वो आगाह करना एंड बताना। तो साथ साथ बताई जा रही है कंट्री की ब्लू इकोनॉमी के नीड्स के लिए भी ये ऑफिस बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो इससे पहले आगे बढ़े आपको बता दूं दोस्तों, जो भारत के पहले नेशनल maritime security coordinator बने हैं उनका नाम है vice admiral G Ashok Kumar ji. तो इनको ये ऑफिस दी गई है। तो यदि हम भारत के maritime security चैलेंज की बात करें तो इस वक्त भारत कई मैरीटाइम चैलेंजेस फेस कर रहा है। एक तो दोस्तों है ट्रेडिशनल मैरीटाइम कन्फ्लिक्ट्स, जो कि आप देखें तो इंडियन ओशन एक ऐसा ओशन बनता जा रहा है जो कि ओशन ऑफ स्ट्रगल बनता जा रहा है। तो बहुत ज्यादा यहाँ पे चाइना का भी दबदबा देखने मिल रहा है और उनकी भी मजबूरी है। कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं मलक्का डिलेमा जिसको कहा जाता है, 80% ऑफ चाइनाज एनर्जी सप्लाईज इस नैरो स्ट्रेट मलक्का स्ट्रेट से आते हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे अन्य गल्फ ऑफ एडन जैसे भी इलाके हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर भी पायरेसी बहुत ज्यादा आपको देखने मिल रही है क्योंकि सुएज कैनाल रूट जा रहा है तो उसको ये चोक पॉइंट्स के थ्रू यहाँ पे पायरेसी भी देखने मिलती है। वैसे ही आप देख सकते हैं यहाँ पे ईरान भी है और ईरान एंड जो वेस्टर्न वर्ल्ड है उनके बीच में भी कन्फ्रंट कन्फ्रंटेशन चलता रहता है। तो वैसे ही ये वाला भी जो सिक्योरिटी, ये वाला भी जो मैरीटाइम रूट है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के थ्रू जो गुजर रहा है, जहां से दुनिया को एनर्जी सप्लाई लाइंस मेंटेन की जाती है, वो भी अनदर हॉटबेड है। तो इसलिए दोस्तों इंडियन ओशन अगर आप एज अ होल देखें तो यहाँ पे एक मैरीटाइम ग्रेट गेम इस वक्त होता हुआ दिख रहा है। तो चाइना की वर्ल्ड्स लार्जेस्ट नेवी है इस वक्त, 300 वॉरशिप्स एंड सबमरीन है, और वो पैसिफिक के साथ साथ इंडियन ओशन पर अपना मेन फोकस आपको देखने मिल रहा है। तो इसमें आप जा, जानते ही हैं ग्वादर पोर्ट, वैसे ही आप जानते हैं अन्य हम्बनटोटा, मराव एटॉल, वैसे ही पोर्ट कियांग, प्यू जैसे अन्य बांग्लादेश में भी वैसे ही पोर्ट हैं। तो आप जानते ही हैं दोस्तों कितना तेजी से चाइना यहाँ पर अलग अलग इन्वेस्टमेंट कर रहा है और डुअल पर्पस वाले पोर्ट्स इन इलाकों में बनते हुए दिख रहे हैं। तो कहीं ना कहीं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स आप सब रूबरू हो चुके हैं इससे। तो बहुत ज़रूरी है दोस्तों इंडियन ओशन की सिक्योरिटी इन मैरीटाइम कन्फ्लिक्ट्स जो कि बन रही है नेशंस के बीच में, एक कन्फ्रंटेशन देखने मिल रही है। चाइना का बीआरआई प्रोजेक्ट है जो कि ग्वादर पोर्ट एंड अन्य पोर्ट्स जो ऑलरेडी मैंने आपको बताए, जिनके थ्रू वो अपना स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बड़ा कर रहा है। तो कहीं ना कहीं इंडिया के बैकयार्ड में चाइना बहुत एक्टिव होता हुआ जा रहा है, तो वो भी एक एस्पेक्ट है। इसके सिवा दोस्तों अगर हम ब्लू इकोनॉमी वाली बात करें तो वो भी बहुत ज़रूरी होता जा, होता जा रहा है, क्योंकि आप देखें तो इंडिया का 70% ट्रेड बाई अगर आप देखें वॉल्यूम तो बाई वैल्यू अगर आप देखें तो वो कुछ इंडियन ओशन से ही आता है और साथ साथ 70% ऑफ क्रूड ऑयल भारत इन्हीं सी रूट से इंपोर्ट कराता है। तो बहुत ज़रूरी है भारत की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए भी कि हम इंडियन ओशन को सेफगार्ड कर सकें। साथ साथ दोस्तों आप अगर देखें तो भारत कहा जा रहा है कि चाइना भी कंटिन्यूअसली भारत को इंगेज करता है एलएसी वाले इलाके में। पाकिस्तान भी आप देखें तो इसी लैंड रूट जो हमारा लैंड बॉर्डर है उसी में हमें इंगेज कर रहा है। तो इस वजह से हम कहीं ना कहीं हमारा पूरा जो फोकस है, फिर वो चाहे डिफेंस बजट का हो, है ना, या फिर आर्मी, एयरफोर्स, इन्हीं में हम स्पेंड कर रहे हैं। कहा जा रहा है कहीं ना कहीं हम एक सी ब्लाइंडनेस भी फेस कर रहे हैं। तो ये सी ब्लाइंडनेस है और चाइना भी चाहता है हम ये सी ब्लाइंडनेस फेस करते रहें, क्योंकि वो जानता है उसकी दुखती रग इंडियन ओशन में है। जिस वक्त इंडियन ओशन में भारत एक्टिव हो जाएगा उस वक्त चाइना को बहुत चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे। तो वो भी इसलिए हमेशा इंडिया को पोक करता रहता है इन लैंड बॉर्डर्स में, खुद या फिर अपने स्टेट्स के थ्रू जो कि उसके इनडायरेक्ट कंट्रोल में है उनके द्वारा। तो इसके माध्यम से आप देखें तो कहीं ना कहीं हमको वो एंगेज करवा रहा है लैंड में, और सी अभी भी जो फोकस होना चाहिए वो फोकस हम नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये national maritime security coordinator का पोस्ट बनाया है। एंड ये अगर आप देखें तो जो बहुत major architecture, security and military architecture में रिफॉर्म्स आए हैं, जैसे सीडीएस का पोस्ट बना है, तो उसी के कंटिन्यूएशन में आप इस national security, national maritime security coordinator के ऑफिस को भी देखिएगा। तो साथ ही साथ कहा जा रहा है कि इंडिया की जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, सागर इनिशिएटिव है, security and growth for all all in the region, deep ocean mission है, सागर माला प्रोजेक्ट है, उन सब के ही कंटिन्यूएशन में आपको ये national maritime security coordinator का ऑफिस भी देखने मिल रहा है। तो वो सब भी इंश्योर कराना है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ब्लू इकोनॉमी का सपना भी पूरा करना। तो NMSC सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेटेजिक एस्पेक्ट नहीं देखेगी, civilian aspect with respect to growth and development with respect to NMSC वो भी इंश्योर करवाएगी ये ऑफिस ऑफ NMSC. तो दोस्तों इसी में एंड करने के पहले आपको एक बात कहना चाहूंगा कि maritime security में एक एलेक्सिस ड्यूडन फाइनेंशियल टाइम्स में उन्होंने साउथ चाइना सी में जो चाइना की जो हरकत रही है उसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने कुछ लाइन कहा कि within few generations world's ocean will no longer be coloured blue. Blue नहीं होगा, इंटरनेशनल नहीं होगा, instead they would be claimed by nation states. जैसे साउथ चाइना सी आप देख सकते हैं 9 डैश लाइन के माध्यम से चाइना क्लेम कर रहा है एंड मैप्स पे उन्हीं के अनुसार वो आइडेंटिफाई किए जाएंगे। तो इंडियन ओशन कल को कौन क्लेम करने वाला है ये भी आप देख सकते हैं, उसका ग्रेट गेम ऑलरेडी शुरू हो चुका है और उसी में NMSC एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑफिस होने वाला है। तो दोस्तों आपको कहना चाहूंगा Unacademy में ultimate prelims and CSAT test series हम रन कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ये टेस्ट सीरीज है, आप देख सकते हैं 28 टेस्ट है जिसमें 20 जीएस और 8 सीसैट के टेस्ट हैं, तीन हज़ार एक सौ उनचास रुपये में है। वहीं अगर आप 12 महीने के लिए 56 टेस्ट लेते हैं, ये सिक्स महीने सिक्स मंथ्स के लिए ही थी, 12 महीने वाली 56 टेस्ट है, 40 जीएस 16 सीसैट, इसकी कीमत है चार हज़ार चार सौ नौ रुपये। ये तब है जब आप KC10 कोड का इस्तेमाल करते हैं। तो याद रखिएगा KC10 कोड से ही आपको ये 10% ऑफ मिल रहा है। इसके सिवा बहुत सारे टेस्ट सीरीज के फीचर्स हैं, इसमें ट्रैकर्स हैं, इंडिकेटर हैं, आप कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, पर्सनलाइज्ड रिपोर्ट आपका बन रहा है, मल्टीपल टाइम्स आप एक टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके सिवा न्यू कॉम्बो वीक भी हम रन कर रहे हैं, flat 22% off with combo और 10% विद एजुकेटर्स कोड KC10 आपको मिल रहा है। 18 मंथ्स प्लस कॉम्बो की कीमत है sixty three eight nine eight rupees, 18 months iconic combo है seventy six one seven six rupees. Iconic subscription है, one to one live mentorship है, मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस है, स्टडी प्लानर है और ओपन हाउस में आप बोल भी सकते हैं। इसके सिवा C S E combat C SAT special हम रन कर रहे हैं, KC10 कोड का फायदा उठाएं। प्लस सब्सक्रिप्शन की एक साल की कीमत है forty six seven nine one rupees, एक साल की आइकनिक की कीमत है sixty seven zero four one rupees. ये सारी कीमतें तब है जब आप KC10 कोड यूज़ करते हैं, यानी वो कोड जिससे आपको गाइडेंस एंड मेंटरशिप भी मिलती है। एक साल की कीमत है ऑप्शनल की चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। लोन की भी फैसिलिटी है, नीचे लिंक मिलेगा, लोन के लिए अप्लाई आप कर सकते हैं। One to one live mentorship भी मिलती है आइकनिक में, बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट है। तो आप देख सकते हैं बुक्स भी मिल रहे हैं, साथ साथ आपको सब डिस्कस भी कर सकते हैं, डाउट सॉल्विंग भी हो रही है। फ्री मेगा टेस्ट सीरीज है, इसका हिस्सा बन सकते हैं। यूपीएससी जैसी बैचेस हम रन कर रहे हैं, हिंदी इंग्लिश बाईलिंगुअल एक साल दो साल के अलग अलग बैचेस हैं, तो इनका फ़ायदा ज़रूर उठाएं। मिशन 2 ईयर बैच कोर्स आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। Thank you so much for joining, have a great day.